जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप इसी प्रकार अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। जैसा कि हमेशा एक विद्वान कुछ कहता है उसकी भावनाएं रखी जाती है, तो आइए समझते हैं कि प्लेटो कहते हैं कि खुद पर काबू पा लेना ही मनुष्य की महत्वपूर्ण जीत होती है। याद रखिएगा कि छात्र जीवन में जब हम पढ़ते हैं और जब हम पढ़ने के दौरान जब हम छात्र जीवन व्यतीत करते हैं तो उस समय हमारी मनोवैज्ञानिकता अगर देखा जाए कि मनोभावनाएं अगर देखा जाए तो कुछ इस प्रकार से होती है कि अप एंड डाउन्स हमारे छात्र जीवन में आते रहता है। तो बिल्कुल उस समय अपने आप में खुद पे काबू लाना है और खुद में काबू ला के अपनी निरंतरता नहीं जाने देनी है और निरंतरता नहीं जाने देने के साथ साथ हमें बेहतर तरीके से पढ़ते रहना है। तो आशा करता हूँ इतनी बातें आप लोगों को समझ में आई होगी। और हमारा मुख्य उद्देश्य है एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, तो हर एक भावनाओं को हम एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस से जोड़ते हुए आगे बढ़ेंगे। हमारा विषय चल रहा है भारतीय इतिहास और भारतीय इतिहास में हम एंशिएंट पोर्शन कवर कर रहे हैं। जैसे कि मैं हमेशा बताता हूं, एंशिएंट पोर्शन हम कवर कर रहे हैं। भारतीय इतिहास हमारा विषय चल रहा है जिसमें कि गुप्त काल के बाद अब कोई केंद्रीकृत शासन जो है वो स्थापित नहीं है, केंद्रीकृत शासित गुप्त काल नहीं था, सामंतों में बटा हुआ था। लेकिन अगर कहा जाए कि एक प्रभावपूर्ण अगर कोई राजवंश रहा है तो गुप्त काल के बाद नहीं रहा उतना अच्छा राजवंश। तो छोटे-छोटे राज्यों में बढ़ चुके हैं वो, और छोटे-छोटे राज्यों को हम धीरे-धीरे पढ़ते जा रहे हैं। परीक्षा उपयोगी तथ्य जितनी सारी चीज़ें पूछी जा चुकी हैं और जो पूछे जा सकते हैं उन सारे तथ्यों को हम करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। तो आज हमारा उद्देश्य है गुप्तोत्तर काल में गुर्जर प्रतिहार वंश, और साथ में याद रखिएगा यहाँ मेंशन नहीं है राष्ट्रकूट वंश के बारे में भी हम यहाँ पढ़ने वाले हैं। उसके बाद जब ये सभी कंप्लीट हो जाएंगे, गुर्जर प्रतिहार वंश, राष्ट्रकूट वंश, पाल वंश, पल्लव वंश, चालुक्य वंश सभी कंप्लीट हो जाएंगे। उसके बाद त्रिपक्षीय संघर्ष करा दिया जाएगा। फिर दक्षिण भारत में संगम काल पढ़ेंगे, संगम करा दिए जाएंगे तीन, फिर उसके बाद जो है आपका एंशिएंट पोर्शन हमारा कवर होगा। मध्यकालीन भारत के इतिहास की ओर हम आगे बढ़ेंगे। आशा करता हूं इतनी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। अब हम आगे बढ़ते हैं। आइए, जैसे देख सकते हैं आप कि आज हम पढ़ने वाले हैं गुर्जर प्रतिहार वंश। ये थोड़ा राजस्थान वाले एरिया में खसक गया है, याद रखिएगा। इनका प्रभाव जो है गुजरात और राजस्थान इस क्षेत्र में रहा है, ठीक है। इनकी राजधानी रही है अनहिलवाड़ा, लेकिन एक समय में गुर्जर प्रतिहार वंशों ने कन्नौज को जीतकर आपका अपनी राजधानी कन्नौज पे स्थापित कर ली थी, तो इसे हम आगे में पढ़ेंगे, ठीक है। आशा करता हूँ इतना आप लोग को समझ में आया होगा। आइए हम आगे बढ़ते हैं और साथ में हम पढ़ने वाले हैं क्या, राष्ट्रकूट वंश के बारे में, जो कि आपका यहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक है। राष्ट्रकूट वंश से हमेशा एक ही प्रश्न पूछा जाता है कि एलोरा की, एलोरा की गुफाओं का निर्माण किसने कराया, तो आपका, और कंप्लीट किसने कराया, तो राष्ट्रकूट वंश के बारे में यहाँ देख सकते हैं कि नक्शे में सारी चीज़ें मेंशन है, जो कि परीक्षा उपयोगी तथ्य हमेशा वन लाइनर फैक्ट्स आप लोग के सामने रखे जाते हैं। देख सकते हैं कि कृष्ण प्रथम ने एलोरा, एलोरा और आपका कैलाश मंदिर का निर्माण कराया था। ज़्यादा गुदा गया है यहाँ, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं एलोरा गुफा, कैलाश मंदिर, और उसके बाद ध्रुव जो थे इसके राजा, वो त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिए थे। आगे में हम पढ़ेंगे अभी, तो इतना याद रखना है ये छोटे-छोटे पॉइंट्स जो है। और गुर्जर प्रतिहार को थोड़ा नीचे कर लीजिएगा भाई, थोड़ा एडिटिंग में थोड़ा गड़बड़ हो गया है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, आइए। अब जो है हम यहाँ पढ़ने वाले हैं गुर्जर प्रतिहार वंश के बारे में। वैसे ज़्यादा अगर कहा जाए तो इसकी डिटेलिंग्स नहीं पूछी जाती है, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कुछ कुछ फैक्ट्स की तरह से, तो इतने ही लाइन में जो है हम गुर्जर प्रतिहार वंश को कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। इतने ही चीज़ें जो है हम गुर्जर प्रतिहार वंश में कंप्लीट कर लेंगे। थोड़ा इधर कर देता हूँ ताकि मैं इसे छुपा ना दूँ, ठीक है। समझ में आ रहा है, दिखाई दे रहा है आप लोगों को, ठीक है। बोर्ड महोदय भी आज संतुष्ट हैं, नाराज नहीं हो रहे, ठीक है। तो अब जो है हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं आप गुर्जर प्रतिहार वंश के जो शासक हैं उनके बारे में पढ़ना है, याद रखना है सबसे पहले कि अरब आक्रमणकारी जितने भी आए तो अरब अरब आक्रमणकारियों को अगर ढाल की तरह किसी ने भारत में अगर जो है आपका डिफेंस डिफेंड किया है वो है आपका गुर्जर प्रतिहार वंश। उसमें सबसे पहले नाम आता है गुर्जर प्रतिहार वंश के संस्थापक आपके नागभट्ट। कौन आते हैं? नागभट्ट। नागभट्ट के बारे में देखें तो सर्वप्रथम जब आपका, अगर यहाँ नक्शे में वापस लेके जाता हूँ आप लोगों को, गुर्जर प्रतिहार वंश कहाँ है ये दिखाई दे रहा है आपको। इस क्षेत्र में जो है ये व्यापक रूप से फैले हुए हैं गुजरात और राजस्थान के आपके दक्षिण क्षेत्र में, ठीक है। तो अगर देखा जाए अरब का लोकेशन तो वो इस तरफ है। <clears throat> अरब आक्रमणकारी जब यहाँ आक्रमण कर रहे थे तो ढाल की तरह काम किया था, अपने क्षत्रिय धर्म का पालन किया था किन्होंने? गुर्जर प्रतिहार वंश ने। तो नागभट्ट ने सर्वप्रथम जो है आपका किसका, अरबी आक्रमणकारियों का सामना करके भारत में प्रवेश उनका वर्जित किया था। बाद में वो सफल हो गए, उसकी कहानी अब आगे पढ़ेंगे हम मध्यकालीन भारत के इतिहास के पहले। लेकिन गुर्जर प्रतिहार वंश से याद रखना है कि यही थे जो आपका ढाल के रूप में काम किए थे, किससे? अरबी आक्रमणकारियों से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं उसके बाद है आपके वत्सराज को अगर कहा जाए तो ये जो कहा जाएगा, यहाँ मैं लिख देता हूँ, मेंशन कर देता हूँ, अगर कहा जाए तो वास्तविक संस्थापक अगर किसी कहा जाएगा तो आपका वस्त्रराज, वत्सराज है, सॉरी वस्त्रराज निकल गया था, वत्सराज है। वास्तविक संस्थापक अगर किसी कहा जाए तो आपका कौन है? आपके वत्सराज। इससे ये याद रखना है। देन अगर थर्ड पॉइंट याद रखें, इसे मैं कुछ इस प्रकार से आपका बना देता हूँ, तीन पॉइंट्स इनमें याद रखना अनिवार्य है, ठीक है। अगर कहा जाए कि एक्चुअल फाउंडर कौन है तो एक्चुअल फाउंडर है आपके कौन? वत्सराज। फिर उसके बाद इन्हीं के समय में जो है आपका त्रिपक्षीय संघर्ष स्टार्ट हुआ और इन्होंने ही सबसे पहले पार्टिसिपेशन किया, इसी सॉरी इन्होंने नहीं किया, ध्रुव ने आपका सॉरी आपका इन्होंने ही जो है आपका पार्टिसिपेशन किया सबसे पहले त्रिपक्षीय संघर्ष में। और त्रिपक्षीय संघर्ष किसके लिए हो रहा था? फिर से नक्शे की ओर लेके मैं बार बार बोलता हूँ कि नक्शे से याद रखना जरूरी है सारी चीज़ों को। ये रहा आपका त्रिपक्षीय संघर्ष। त्रिपक्षीय संघर्ष था कन्नौज के लिए। तो त्रिपक्षीय संघर्ष में कौन कौन भाग ले रहे थे? ये रहा आपके गुर्जर प्रतिहार वंश, फिर उसके बाद आपको यहाँ दिखेगा राष्ट्रकूट वंश, ठीक है, और यहाँ से दिखाई देगा आपका पाल वंश। ये तीनों लड़ाई की है, है ना, त्रिपक्षीय संघर्ष में। तो यही त्रिपक्षीय संघर्ष की बात कर रहा हूँ कि अगर गुर्जर प्रतिहार वंश में किसी ने जो है प्रारंभ किया त्रिपक्षीय संघर्ष में पार्टिसिपेशन लेना, तो वो आप था कौन था आपका? त्रिपक्षीय ऐसे लिख देता हूँ, ज़्यादा बड़ा हो जाएगा भाई, है ना, इंग्लिश में लिख दूंगा तो कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। तो टी एस लिख दिया हूँ। त्रिपक्षीय संघर्ष अगर प्रारंभ हुआ तो किसके समय में हुआ? वत्सराज के समय में हुआ। और मैंने बताया जो कि पाल वंश, पाल वंश में कौन? धर्मपाल। धर्मपाल को हराया था किसने? वत्सराज ने। तो यहाँ लिख देता हूँ, धर्मपाल को पराजित किया था किसने? आपका वत्सराज ने। इतना क्लियर हुआ। पहला क्या पढ़ा? नागभट्ट। नागभट्ट ने क्या किया? अरबी आक्रमण को और इसे संरक्षित किया भारत को। देन उसके बाद वत्सराज के बारे में ये जानना है कि जो है अगर वास्तविक संस्थापक कहा जाए किसी तो वत्सराज है। देन उसके बाद त्रिपक्षीय संघर्ष में इन्होंने पार्टिसिपेशन किया सबसे पहले किसमें? गुर्जर प्रतिहार वंश में। देन उसके बाद याद रखना है कि आपका पाल वंश के शासक धर्मपाल को किसने पराजित किया? वत्सराज ने। उसके बाद आते हैं आपके मिहिर भोज। तो याद रखना है मिहिर भोज से कि मिहिर भोज जो है सबसे प्रतापी प्रशासक के रूप में जो है आपका गुर्जर प्रतिहार वंश का सामने आया। और मैं यहाँ मिटाल देता हूँ, इनके पॉइंट्स लिख देता हूँ, इसको इसी से जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। अब इसका क्लियर कर देते हैं। तो मिहिर भोज से भी तीन चीज़ें याद रखनी, एकदम जो छोटी छोटी चीज़ें हैं, ज़्यादा उसको बड़ा बना के पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। कंपटीशन एग्जाम का निकालने का मतलब ये होता है कि हम क्या नहीं पढ़ना है हमें, तो ज़्यादा डिटेलिंग ना जाते हुए जो है मेन फैक्ट्स जो है उसे याद रखें और क्वेश्चंस बनाएं तो हम सारी चीज़ें क्लियर कर सकते हैं। तो यहाँ याद रखना है कि मिहिर भोज से कि इसी ने जो है आपका कन्नौज को, किसको? कन्नौज को। इससे पहले मैंने बताया कि वत्सराज ने धर्मपाल को हराया और धर्मपाल को जब हराया तो धर्मपाल वापस चले गया अपना बंगाल वाले क्षेत्र में, ठीक है। और जब बंगाल वाले क्षेत्र में वापस चले गया तो याद रखना है कि कन्नौज को मिहिर भोज ने राजधानी बनाई, लेकिन इसके साथ एक दुविधा हुई, इसे ही जो है राजा भोज कहा जाता है। सबसे पहले याद रखना राजा भोज कहाँ, राजा भोज कहाँ, गंगू तेली कहानी सुनी होगा आप लोग को, आप लोगों ने। तो याद रखना है मिहिर भोज को राष्ट्रकूट शासक ध्रुव, क्या याद रखना है, ध्रुव राष्ट्रकूट शासक, और आपका एक हो गया धर्मपाल, धर्मपाल पाल वंश का शासक, जिसे कि किसने हराया था? इसने हराया था। लेकिन यहाँ याद रखना है कि मिहिर भोज को इन दोनों ने हराया आपका त्रिपक्षीय संघर्ष के दौरान। जो त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ वो कई तीन चार दिन की घटना नहीं थी, सौ साल तक के जो है त्रिपक्षीय संघर्ष चलते रहा। किसके लिए? आपका कन्नौज के लिए। मैं हमेशा आप लोगों को बताता हूँ कि हमेशा जो है विवाद का, सॉरी विवाद नहीं बोलना चाहिए मुझे, जो आपका हमेशा अगर किसी प्रकार का अगर संकेंद्रण रहा है, किसी का उद्देश्य रहा है कि इस क्षेत्र को हमेशा जीतना चाहिए। मैंने ऋग्वैदिक काल से भी कनेक्ट किया है कि ऋग्वैदिक काल में जो है आपका सप्त सैंधव प्रदेश के क्षेत्र में रहा है। फिर से आप लोग को एक बार विजुअलाइज करा दूं, क्षमा चाहूँगा बार बार इसे खोल देता हूँ। इन दोनों को तो पहले डिलीट कर देंगे तो फिर परेशान करेंगे। यहाँ आते हैं वापस, ठीक है, ये हो गया। मैं हमेशा बताता हूँ कि ऋग्वैदिक काल सबसे पहले ऋग्वैदिक ईरा जब हमने पढ़ा था तो याद रखना है कि सप्त सैंधव प्रदेश में ऋग्वेद की रचना हुई। उसके बाद गौतम राहुगढ़ के द्वारा जब आर्यीकरण करने लग गए भारत देश का, तो आपका वो कहाँ चले गए, उत्तर वैदिक काल में आपका इस क्षेत्र में, भारत के उत्तर पूर्वी वाले क्षेत्र में, ये उस समय संकेंद्रण रहा। ठीक है, यहाँ तीन वेदों की रचना हुई आपका, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद की। देन उसके बाद याद रखना है कि आपका जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो हम पढ़ते हैं मगध साम्राज्य के बारे में। ठीक है, जैन बौद्ध का काल अगर देखा जाए तो इसी क्षेत्र में हुआ, धार्मिक सुधार आंदोलन जिसे कहा जाता है। ठीक है, तो आपका इसी इसी क्षेत्र में हुआ। जैसे गौतम बुद्ध का क्षेत्र यही रहा, सारनाथ में उन लोगों को उपदेश दिया, धर्म चक्र प्रवर्तन किया अपना। देन उसके बाद याद रखना है कि आपका <clears throat> जैन धर्म का संकेंद्रण भी इसी क्षेत्र में रहा है। फिर उसके बाद मगध साम्राज्य में लड़ चर्चा होते गई, आपका हर्यक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश, मौर्य वंश, फिर उसके बाद ब्राह्मण वंश का उदय हुआ, शुंग वंश हो गया आपका, है ना। तो ये सारे वंश सामने आते गए। देन उसके बाद देखेंगे गुप्त काल में भी संकेंद्रण यही रहा। फिर उसके बाद हर्षवर्धन की भी घटना, गुप्त काल में के बाद हर्षवर्धन की भी घटना इसी तरफ हुई। तो कन्नौज हर्षवर्धन के समय में राजधानी बन गए थे और कन्नौज जो है वो क्षेत्र उस नाम से प्रसिद्ध हो चुका था। तो त्रिपक्षीय संघर्ष किस वजह से हुआ आपका, गुर्जर प्रतिहार वंश इधर से गए, राष्ट्रकूट वंश इधर से आ रहे थे और पाल वंश इसे ही पाना चाहते थे। तो तीनों शासक जो है किसे पाना चाहते थे आपका, कन्नौज को। तो उसीलिए क्या हुआ, त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ। और त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ तो उसमें जो है आपका राष्ट्रकूट शासन शासक में कौन अपना भाग लिया आपका, अभी मैंने बताया। सबसे पहले मिहिर भोज ने आप सॉरी आपको वत्सराज ने भाग लिया और कन्नौज को राजधानी किसने बनाया, मिहिर भोज ने। लेकिन याद रखिएगा कि फिर से जो है कन्नौज में किन लोग आने लग गए आपका, फिर ये लड़ाई करने लग गए राष्ट्रकूट वंश और आपका धर्मपाल। ठीक है, राष्ट्रकूट वंश के बारे में भी चर्चा हुई। तो इसमें याद रखना है कि मिहिर भोज ने क्या हो गया आपका, कन्नौज ध्रुव, कन्नौज वाले क्षेत्र को राजधानी बनाई और परास्त किससे हो गया आपका, ध्रुव और धर्मपाल से। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे महेंद्रपाल। इसमें याद रखना है कि महेंद्रपाल के समय में रहते थे आपके एक विद्वान जिनका नाम था राजशेखर। ठीक है, इसे भी मेंशन कर देता हूँ, इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है, यही कंप्लीट कर देंगे, ज़्यादा यहाँ से प्रश्न पूछे नहीं जाते हैं लेकिन कंप्लीट कर देते हैं। ठीक, तो महेंद्रपाल में क्या याद रखना है कि इनके दरबार में रहते थे आपके राजशेखर और इनकी बुक हमेशा पूछी जाती है आपका कर्पूर, सॉरी ये कर्पूर मंजरी, कर्पूर मंजरी एक याद रखना है। फिर उसके बाद याद रखना है काव्य मीमांसा। ठीक है, कर्पूर मंजरी और काव्य मीमांसा याद रखनी है इनके बुक का नाम, तो ये याद रखना जरूरी है कि इसमें आपका महेंद्रपाल में। देन उसके बाद आगे बढ़ते हैं महिपाल। तो इससे याद रखना है अब हम लोगों को क्या याद रखना है, इसे फिर से मिटा देता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लेना पीछे जाके। ठीक है, इसके समय में आपका याद रखना है बगदाद का निवासी, ठीक है, या यात्री आया था कौन आपका, अल मसूदी।
अल मसूदी कौन आया था? अल मसूदी इसके समय में आया था, जो कि प्रश्न सीधा पूछा जाता है। देन उसके बाद थोड़ा सा और स्लाइड इधर कर लेते हैं जिससे कि आप लोग को अच्छी तरह से दिखाई देगा। ठीक है, इतना हो गया। अब याद आते हैं हम यशपाल के तरफ। ये जो है अंतिम शासक रहे और अंतिम शासक होने के साथ याद रखना है, फिर से इसे मिटाल रहा हूँ कि एक हज़ार छत्तीस ईसा पूर्व में आपका राष्ट्रकूटों ने राष्ट्रकूटों ने आपका क्या हो गया, कन्नौज में जो है इन्हीं के समय में अंतिम शासक रहे और अंतिम शासक होने के साथ कन्नौज में जो है आपका किसने आधिपत्य जमा लिया, राष्ट्रकूटों ने अपना अधिकार जमा लिया। इतना जो है हमें इन राष्ट्रकूट वंश से याद रखना है। अब जो है अब आगे बढ़ते हैं हम डिटेलिंग की ओर आपका इस प्रकार से। तो यहाँ गुर्जर प्रतिहार वंश के हैं इतने जो है, ये इसे फिर से रिवाइज करना है हमें कि हरिश्चंद्र कौन रहे हैं आपका गुर्जर प्रतिहार वंश के, आपके <clears throat> अगर वास्तविक संस्थापक नहीं रहे हैं, नागभट्ट रहे हैं वास्तविक संस्थापक, लेकिन संस्थापक के रूप में हरिश्चंद्र को भी माना जाता है। लेकिन याद रखना है प्रश्न कहाँ से पूछता है आपका, नागभट्ट, ठीक है, नागभट्ट से पूछता है। तो यहाँ जो है आपका हरिश्चंद्र को लिख दिया गया है, लेकिन हरिश्चंद्र जो है वो आपका संस्थापक के रूप में रहे हैं। स्टार्टिंग में बताया कि जो है आपका सामंत के रूप में बटे रहते हैं और सामंत जो है वो आपके इस प्रकार से ये सामंत थे और इन्होंने अपना जो है गुर्जर प्रतिहार वंश की स्थापना की थी। तो संस्थापक के रूप में इसे भी पूछा जाता जा सकता है, लेकिन नागभट्ट को हमेशा प्रश्न में पूछा गया है। ठीक है, राजधानी क्या थी, अनहिलवाड़ा, लेकिन बाद में क्या हो गई थी राजधानी, कन्नौज हो गई थी। ठीक है, तो इससे प्रश्न पूछता है कि अनहिलवाड़ा इनकी राजधानी थी। फिर उसके बाद इतने राजवंश राजाओं के बारे में जो डिटेलिंग दी है उसे अच्छे से रिवाइंड करके देखना है। उसके बाद आते हैं हम कि गुर्जर प्रतिहार वंश, जैसे कि मैंने बताया कि विदेशी आक्रमण से या आपका अरबी आक्रमणकारी से भारत के द्वारपाल की भूमिका इन्होंने निभाई है। ठीक है, स्टार्टिंग में ही बताया मैंने। यह वैष्णव धर्म के मतलब अनुयायी थे। इसके समय कन्नौज का गौरव शिखर था। याद रखिएगा कि जब मैंने बताया कि कन्नौज को राजधानी बनाई गई तो इनके समय में ही जो है आपका गौरव शिखर के रूप में जो है कन्नौज को माना जाता था। दिल्ली नगर की स्थापना तोमर नरेश अनंगपाल ने की थी। ठीक है, तोमर वंश की बात है ये, तोमर वंश उसी के आसपास के क्षेत्र के राजाओं के बारे में उल्लेख है, तो इसे जो है पूछा जा सकता है। आगे बढ़े, अब आता है सीधा राष्ट्रकूट वंश। तो राष्ट्रकूट वंश के बारे में क्या जानना है कि राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक थे दंती दुर्ग। ठीक है, याद रखना है, संस्थापक हमेशा पूछता है और राष्ट्रकूटों से हमेशा प्रश्न एक पूछने वाला है अजंता एवं एलोरा की जो है आपका गुफा की जो गुफा का निर्माण किसने किया है, तो राष्ट्रकूटों ने किया है। और M P P S C prelims में अभी जो हुआ है उन्नीस तारीख को संडे को, उसमें जो है इसके प्रश्न आपको देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं कि आपका इनकी राजधानी क्या है, माल्यखेट लिखा है, लेकिन ये क्या होगा, मान्यखेट होगा। ठीक है, नासिक वाला क्षेत्र मतलब महाराष्ट्र वाला क्षेत्र। प्रसिद्ध शासक कृष्ण प्रथम। अब इसे कृष्ण प्रथम को क्यों याद रखना है कि ये कृष्ण प्रथम वही कृष्ण प्रथम है जिसने जो है एलोरा की गुफाओं का निर्माण पूर्ण करवाया था। ठीक है, तो इसे याद रखना है। द्वितीय प्रसिद्ध शासक ध्रुव धारावर्ष, बताया ना, ध्रुव और आपका धर्मपाल किसको हराए थे, यहाँ देखो बिल्कुल वापस जाके देख सकते हैं, है ना। तो आपका मिहिर भोज को हराए थे, किसको हराए थे? मिहिर भोज को हराए थे, किसने? ध्रुव और धर्मपाल ने। तो कंफ्यूज नहीं होना है इसमें, ठीक है। ये वीडियो को दो तीन बार देख लेना, क्लियर हो जाएगा। तो राष्ट्रकूट शासक, राष्ट्रकूट शासक तो ध्रुव धारावर्ष, यही ध्रुव धारावर्ष है जिसने मिहिर भोज को हराया था, किसमें? आपका त्रिपक्षीय संघर्ष के दौरान में कन्नौज में, ठीक है। तो ये हो गया त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग ले। लेकिन याद रखना है कि गोविंद तृतीय जो है त्रिपक्षीय संघर्ष को अंतिम रूप से जीता, जिसने कन्नौज पर कब्जा किया, याद रखना है। राष्ट्रकूट प्रतिहार शासक नागभट्ट द्वितीय को परास्त किया, ठीक है। उसके बाद इसमें देखें, इतने शासकों के बारे में मैक्सिमम पढ़ना है, देन जो है आप डिटेल अच्छी तरह से पढ़ना चाहते हैं तो हमारी डिटेलिंग क्लासेस चलती हैं, उसमें आप अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं। देन उसके बाद है महत्वपूर्ण तथ्य कि अल मसूदी ने मान्यखेट के राजा वल्लभा राज को विहीन के चार राजाओं में गिना, ठीक है। तो इस प्रकार याद रखना है। तो याद रखना है कि आपका अल मसूदी जो है आपका कहाँ, किसके शासनकाल में भी आया था? राष्ट्रकूटों के शासनकाल में भी था। राष्ट्रकूटों ने अपने साम्राज्य में मुस्लिम व्यापारियों को बसने और इस्लाम के प्रचार की छूट दी थी। यही राष्ट्रकूट शासक थे जिसने आपका मुस्लिम व्यापारियों को और मुस्लिम जो है आपका राजाओं को, मुस्लिम व्यापारियों और लोगों को बसने की अनुमति दी थी। जैसे समझा जा सकता है आपका कि जैसे वास्को डी गामा आया, कहाँ वास्को डी गामा आया, कहाँ है? नीचे में केरल में, कालीकट में। तो उस समय जो है जमूरिन नाम के राजा ने परमिशन दी, व्यापार जो है मसाले का, आगे में हम पढ़ेंगे सारी चीज़ें, तो वैसे ही जो है परमिशन दी जाती थी। तो वैसे ही जो है आपका परमिशन किसने दिया? आपका राष्ट्रकूट शासकों ने। फिर उसके बाद है एलोरा एवं एलिफेंटा गुफा के मंदिरों का निर्माण इन्हीं के समय में हुआ, ये याद रख रहे हैं, ये दिखाई दे रहा है एलोरा एवं एलिफेंटा की गुफा का मंदिर। ये प्रश्न को छात्रों अभी एमपीपीएससी का 19 तारीख को, 19 जून को एमपीपीएससी में ये प्रश्न सीधा-सीधा ऐसे पूछा गया है, ठीक है। आशा करता हूँ आप लोग को इतनी सारी चीज़ें समझ में आई होगी। आइए अब हम प्रश्न प्रारंभ करते हैं। अब जो है बढ़ते हैं आगे। गुर्जर प्रतिहार वंश प्रश्न है इस प्रकार से, देखिए यहाँ ध्यान से देखना है कि ये SSC में भी पूछा हुआ है। तो गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक कौन था? तो जैसे कि मैंने बताया कि आपका इससे पहले हरिश्चंद्र के बारे में चर्चा हुई थी, तो उस प्रकार से भी अगर डीप प्रश्न पूछता है तो हरिश्चंद्र अगर ऑप्शन में होगा तो हरिश्चंद्र भी आंसर लगा सकते हैं आप। लेकिन याद रखिएगा कि गुर्जर प्रतिहार वंश के संस्थापक के रूप में जो है नागभट्ट प्रथम जो है आपका इसके संस्थापक रहे हैं। आगे बढ़े, अगला है नागभट्ट प्रथम कहाँ का शासक था? देखो यहाँ नक्शे में देखो ऑप्शन क्या क्या दिया है, मालवा दिया है, मेवाड़ दिया है, दिल्ली दिया है, अजमेर दिया है और आपका इनमें से कोई नहीं। तो याद रखना है आपका मालवा वाला जो क्षेत्र रहा है, मालवा वाले क्षेत्र का आपका संस्थापक रहा है कौन? आपका नागभट्ट प्रथम, ठीक है। आगे बढ़े, गुर्जर प्रतिहार के उज्जैनी शाखा का संस्थापक कौन था? देखो मालवा का प्रशासक रहा है, देखो फिर से नागभट्ट प्रथम, मिहिर भोज, वत्सराज या आपका नागभट्ट द्वितीय। तो ये जो है आपका आ, मालवा वाला क्षेत्र और आपका उज्जैनी वाला क्षेत्र, तो ये मालवा वाला क्षेत्र और उज्जैनी वाला क्षेत्र का ही शासक था आपका कौन?
नागभट्ट प्रथम, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है इससे, तो प्रश्न को इस प्रकार से याद भी रख सकते हैं। ज़्यादा फैक्ट जो है वो आपको प्रश्न से ही रिलेट करके बनाए तो सबसे ज़्यादा बेहतर है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। ये अगला है, किस राष्ट्रकूट शासक ने नागभट्ट प्रथम को पराजित किया था? देखो भाई, कौन नागभट्ट प्रथम को किसने पराजित किया था? तो याद रखना है, दंती दुर्ग यहाँ दिखाई दे रहा है, जो कि राष्ट्रकूट शासक का राष्ट्र राष्ट्रकूट वंश का जो है संस्थापक रहा है दंती दुर्ग, उसने जो है आपका किसने हराया, किसको हराया था? नागभट्ट प्रथम, जो कि आपका किसका संस्थापक था, था आपका <clears throat> गुर्जर प्रतिहार वंश का। तो ऐसे रिलेट करके याद रखना है, गुर्जर प्रतिहार वंश के संस्थापक को राष्ट्रकूट राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक ने हराया था, किसमें आपका त्रिपक्षीय संघर्ष के दौरान, ठीक है। और मैंने बताया था कि त्रिपक्षीय संघर्ष जो है आपका कब कब तक के चला है, सौ साल तक के चला है। किसके लिए चला है? कन्नौज के लिए चला है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये अगला है, गुर्जर प्रतिहार वंश का दूसरा महान शासक वत्सराज गद्दी पर कब बैठा? तो याद रखना है, ये थोड़ा प्रश्न पेचीदा टाइप का है, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना है। इस प्रकार से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो इस प्रकार से प्रश्न पूछा गया है तो आपका क्या हो जाएगा, 783 ईस्वी में जो है आपका गुर्जर प्रतिहार वंश का दूसरा महान शासक जो कि वत्सराज था, वो क्या है, बैठा था 783 ईस्वी में, ठीक है। आगे बढ़े, पाल नरेश धर्मपाल को पराजित, पाल नरेश धर्म को पराजित कर बंग और गौड़ पर किसने अधिकार लिया था? ठीक है, तो याद रखना है छात्रों कि पाल नरेश धर्मपाल को पराजित कर बंग और गौड़ पर किसने करवा, आपका मतलब बंगाल वाले क्षेत्र को ही बोलेंगे, बंग और गौड़ वाला क्षेत्र किसने किया था आपका, तो यहाँ दिखाई देगा आपको वत्सराज जो है उन्होंने आपका क्या किया था, आ, मतलब आपका पाल नरेश धर्मपाल को हराया था, ठीक है। क्लियर है इतना। अब आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है, किस राष्ट्रकूट शासक ने वत्सराज को <coughs> पराजित किया था? तो किस राष्ट्रकूट शासक ने आपका वत्सराज को पराजित किया था? तो यहाँ देख सकते हैं आप, ध्रुव ने जो है आपका वत्सराज को पराजित किया था। आगे बढ़े, आइए आगे बढ़ते हैं कि वत्सराज का उत्तराधिकारी कौन था? तो वह याद रखिएगा कि पहला था नागभट्ट, देन उसके बाद वत्सराज, उसके बाद जो आए थे आपके नागभट्ट द्वितीय, तो नागभट्ट द्वितीय हो गए यहाँ आसपास कहीं, ठीक है। तो वत्सराज का उत्तराधिकारी कौन था? नागभट्ट द्वितीय। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से हमारा कि नागभट्ट द्वितीय ने किस पाल नरेश को मुंगेर के समीप पराजित किया था? ठीक है भाई, देख लेते हैं। तो याद रखना है नागभट्ट द्वितीय ने किस पाल नरेश को, तो आपका फिर से ये हारा था कौन उस समय? धर्मपाल हारा था इससे, ठीक है। तो इस प्रकार से बाकी सारी चीज़ को रिलेट करके और इसे जो है को रिलेट करके डिटेलिंग को भी और क्वेश्चन को भी, तो ये दोनों चीज़ आपका क्लियर हो जाएगा। राष्ट्रकूट से सारी चीज़ें जितनी भी चीज़ें हैं आप लोगों को इस प्रश्न सत्र में कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। इसी उद्देश्य से इसे दो तीन बार देखिए, बिल्कुल सारी चीज़ें आपको अच्छी तरह से दिमाग में बैठ जाएगा। तो धर्मपाल जो है इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। ये अगला प्रश्न है हमारा, नागभट्ट द्वितीय ने किस शासक का परास परास्त कर कन्नौज पर अपना आधिपत्य स्थापित किया? ठीक है, तो क्या है, इंदिरा इंदिरायुद्ध, चक्रायुद्ध, ये थोड़ा सा पेचीदा प्रश्न है, लेकिन क्या बोल रहा है, नागभट्ट द्वितीय ने किस शासक को परास्त कर कन्नौज, कन्नौज पर, यहाँ कन्नौज है, अपना आधिपत्य स्थापित किया था। तो उस समय का शासक था चक्र, चक्र युद्ध, ये होगा प्रश्न का आंसर। ठीक है, कन्नौज का उस समय शासक था। इससे भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि जब नागभट्ट ने आक्रमण किया था किसमें, आपका कन्नौज वाले एरिया में, तो कौन था उस समय शासक, चक्र युद्ध। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आइए। अगला है हमारा, नागभट्ट द्वितीय को किस राष्ट्रकूट सम्राट ने हराकर मालवा तथा गुजरात पर अधिकार कर लिया? ठीक है भाई, देख लेते हैं। नागभट्ट द्वितीय को किस राष्ट्रकूट सम्राट ने हराकर मालवा तथा गुजरात पर अधिक अधिकार जमा लिया? गोविंद तृतीय। कौन होगा आपका? गोविंद तृतीय को हरा के आपका नागभट्ट द्वितीय ने, राष्ट्रकूट सम्राट ने आपका हराकर मालवा तथा गुजरात पर अधिकार जमा लिया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आइए। उसके बाद है आपका, ये रहा एकदम करंट से प्रश्न, सीधा सीधा, एलोरा एवं एलिफेंटा के स्थल किस काल से संबंधित है? तो किस साल से संबंधित है? प्रतिहार, चालुक्य, होसल या राष्ट्रकूट? तो जो करीब है, काल से संबंधित प्रश्न तो पूछा जा रहा है, लेकिन आपका इसमें राजवंश से जो है रिलेट किया गया है, तो आपका क्या हो जाएगा आंसर, राष्ट्रकूट। ठीक है, क्लियर है, आगे बढ़ते हैं आइए। यहाँ दिख रहा है आपको प्रश्न है आप लोगों के लिए, गुर्जर प्रतिहार वंश का सबसे प्रतापी एवं महान शासक कौन था? ठीक है, तो इसका आंसर आप लोग को सोच समझ के और जो है आपका कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। आशा करता हूं आप लोग को इतनी सारी चीज़ें समझ में आई होगी। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।